जय हिंद एवरीवन, आज हम लोग फटाफट करंट में सितंबर मंथ के कंप्लीट करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। इसमें हम लोग 57 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को डिस्कस करेंगे, जो अपकमिंग जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप बिहार Daroga या बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत कम समय में हम लोग 57 करंट अफेयर्स को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। वन लाइनर है, इसमें हम लोग समय बहुत कम लेंगे। पहला है, नारी शक्ति वंदन अधिनियम में लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीट आरक्षित किया गया है? तो 33% सीट आरक्षित किया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला बनी, कौन बनी? एकता कपूर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, वर्ष 2021 के लिए Dada Saheb Phalke life time achievement award किसे दिया जाएगा? वाहिदा रहमान, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत के पुराने संसद भवन का नाम बदल कर रखा गया, क्या रखा गया है? संविधान सदन। नेक्स्ट है, उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद captain Tushar Mahajan railway station रखा गया, कहाँ पे? जम्मू एंड कश्मीर। नेक्स्ट है, भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव आयोजित किया गया, कहाँ पे आयोजित किया गया? गोवा में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, भारत की पहली सोलर सिटी, ठीक है, सांची। नेक्स्ट है, प्रोजेक्ट अभिनंदन शुरू किया गया, किसके द्वारा शुरू किया गया? एयर इंडिया के द्वारा शुरू किया गया है प्रोजेक्ट अभिनंदन, ठीक है। नेक्स्ट है, किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया? ठीक है, तो ब्रिटेन ने घोषित किया है। नेक्स्ट है, विश्व अल्जाइमर दिवस जो 21 सितंबर को सेलिब्रेट किया गया की थीम क्या थी? Never too early never too late. Next है, मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब जीता, कौन जीता? प्रियन सेन। नेक्स्ट है, कितने वैज्ञानिकों को वर्ष 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया? कितने लोगों को? 12 लोगों को। नेक्स्ट है, भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया, शांति निकेतन को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो भारत ने। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की गई 23 अगस्त को। नेक्स्ट है, होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां स्थान बना, ठीक है। तो ये जो मंदिर है कहाँ पे है? ये कर्नाटक में। नेक्स्ट है, मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता प्रवीणा अंजना। नेक्स्ट है, डूरंड कप 2023 का खिताब जीता मोहन बगान एसजी ने। नेक्स्ट है, रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरपर्सन बनी, कौन बनी? जया वर्मा सिन्हा।
नेक्स्ट है, पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी बनी गीतिका श्रीवास्तव। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार की one nation one election committee का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को बनाया गया। किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर माह को हिंदू विरासत माह घोषित किया? तो जॉर्जिया ने। नेक्स्ट है, इसरो ने अपने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को कहाँ से लॉन्च किया? श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया। और श्रीहरिकोटा कहाँ है आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, ब्रिक्स इनोवेशन फोरम से किसे वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला? ठीक है, तो शांता थोटम को मिला, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, गाय यात्रा उत्सव कहाँ मनाया गया? तो नेपाल में सेलिब्रेट किया गया। नेक्स्ट है, किसे मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का खिताब दिया गया? तो माधुरी पटेल को दिया गया। नेक्स्ट है, ऑपरेशन मुस्कान किस शहर में लागू किया गया? तो मुंबई में लागू किया गया। नेक्स्ट है, अपने संविधान में देश के मूल निवासियों को मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह करने जा रहा है, कौन करने जा रहा है? ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, किस राज्य की रायगडा शॉल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रायगडा शॉल को जीआई टैग मिला? तो उड़ीसा के। नेक्स्ट है, दुनिया के किस शहर ने खुद को दिवालिया घोषित किया? ठीक है, तो बर्मिंघम। नेक्स्ट है, केंद्र ने मेडिकल शिक्षा में सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण को मंजूरी दी? दस प्रतिशत, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किस राज्य के सलेम सागो को जीआई टैग मिला? तो तमिलनाडु के। नेक्स्ट है, उमियाम झील किस राज्य में स्थित है? मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट है, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो इंदौर शीर्ष पर रहा और दूसरे स्थान पर आगरा और तीसरे में ठाणे। नेक्स्ट है, आधिकारिक रूप से 3 दिसंबर को सनातन धर्म दिवस घोषित किया, किसने घोषित किया? अमेरिका ने। नेक्स्ट है, बंगस वैली फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया? ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में सेलिब्रेट किया गया। बंगस वैली फेस्टिवल आयोजित किया गया कहाँ? जम्मू एंड कश्मीर में। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा कहाँ बनेगा? तो लद्दाख में बनेगा। नेक्स्ट है, किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट मिला? तो विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को मिला। बास्केटबॉल विश्व कप 2023 जीता, कौन जीता? जर्मनी ने जीता। नेक्स्ट है, किस नगर निगम ने कैश फॉर वेस्ट योजना शुरू की? तो पटना। नेक्स्ट है, तूफान, तूफान जो आया था डेनियल ने किस देश के डरना शहर को 20% का जो डरना शहर है उसका 20% हिस्सा तबाह कर दिया? तो लीबिया का। नेक्स्ट है, मिस यूनिवर्स पाकिस्तान 2023 बनी कौन? Erica Robbins. नेक्स्ट है, किस राज्य की विधानसभा ने ओबीसी के लिए 27 प्रतिशत स्थानीय निकाय सीटें आरक्षित की? तो गुजरात ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, आठवीं बार एशिया कप खिताब किसने जीता? भारत ने। किसे हराकर? श्रीलंका को हराकर। नेक्स्ट है, किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि बनने के लिए आमंत्रित किया गया? अमेरिका। नेक्स्ट है, सिंधु जल विवाद पर भारत और पाकिस्तान के बीच बैठक कहाँ हुई? वियना में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस देश ने अपने अत्याधुनिक एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित युद्ध टैंक बराक का अनावरण किया? ठीक है, इजराइल ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, कौन सा देश आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बन गया? भारत। नेक्स्ट है, किस देश ने दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था के रूप में हांगकांग को पीछे छोड़ा? सिंगापुर। नेक्स्ट है, 2023 को किसे खाद्य पशु का टैग मिला? ठीक है, तो मिथुन को मिला। नेक्स्ट है, भारत ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया। नेक्स्ट है, भारत के बाहर दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो न्यू जर्सी अमेरिका में। मोस्ट इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, किस राज्य को चौवनवा tiger reserve Birangana Durgavati tiger reserve मिला? तो मध्य प्रदेश को। नेक्स्ट है, किस देश ने 41 साल बाद घुड़सवारी में स्वर्ण पदक जीता? तो भारत ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत के कितने प्रतिशत गांवों को ओडीएफ प्लस घोषित किया गया? तो 75 परसेंट को ओडीएफ प्लस घोषित किया गया। नेक्स्ट है, इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता? तो मार्को बेजेंची ने जीता। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? तो भारतीय तटरक्षक बल से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो हम लोगों ने सितंबर मंथ के कंप्लीट करंट अफेयर को डिस्कस किया। इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड है, उसको मैंने डिस्कस किया है और बहुत ही कम समय में हम लोगों ने इसको डिस्कस किया है। अगर आपको इस वीडियो से किसी भी प्रकार का बेनिफिट होता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.